तीन सो साहाट अरप साल पुर्वक हमारी प्रत्वी पर हर जगह हरियाली थी मौसम वातावरण के अनुकूल परिबर्तित होता था व्रक्ष पेड़ पौधे हरे थे और जलवायू का चतकर अपने समय के अनुसार चल रहा था जो हमारी प्रत्वी है हर साल इसका तापमान बढ़ता ही जा रहा है इस मार्च के महीने में जहां औसत तापमान 30 से 33 डिग्री होना चाहिए था वहां इस मार्च के महीने में तापमान उत्तर भारतिय चेतरों में 40 से 43 डिग्री सेंटिग्रेट था क्यूं आपको वातावरण का मिजास कुछ बदला बदला नहीं दिखाई दे रहा है जलवाई पर्द वर्तन की वजह से मौसम पर प्रतिकूल प्रभाव पढ़ रहा है आंधी तोफान के साथ बिजले गिर रही है श्व के कई इलाकों में वर्फीले पाहाडों की वर्फ पिघल रही है समुद्र का जल इस्तर बढ़ रहा है कुछ छोटे छोटे द्वीप जल इस्तर बढ़ने से विलुप्त हो गए है और कई देशों में इसका प्रभाव बाड के रूप में दिख रहा है जैसे कुछ देश चाइना और इंडोनेशिया है इसके प्रभाव से समुद्र का तापमान भी बढ़ रहा है और इस परिवर्तन के कारण भारी वर्षा और तुफानी की समस्य अभियुत्पन हो रही है ग्लोबल वार्मिंग के कारण मौसम अपनी और साथ ही में गर्मी की लहर चलने के कारण धर्ती की नमी सूख रही है जिससे जंगलों में अचानक आग लगने की समस्य अभियुत्पन हो रही है एंटारकटिका में माइनस 50 डिगरी के टेंपरेचर में मनुश्य के शरीर को वर्फ की तरह जम जाना चाहिए वहां आज तापमान बढ़कर माइनस 12 डिगरी सेलसियस हो चुका है और कई भारत की प्रमुख नदियों का उद्गम हिमालाई की बर्फिली चट्टानों से ही हुआ है और पिछले कई वर्षों में हिमालाई ने अपने गलेशियस का 50 प्रतिशत भाग खो दिया है और जिस दिन यह गलेशियर पूर्णता समाप्त हो जाएंगे तो समुदर में जल की अधिक मातरा होने के कारण समुदर का जल सथर बढ़ जाएगा जिससे कई राजियर समुदर में डोग जाएंगे और कई इलाकों में समुदर का जल शेहर की और प्रवेश कर सकता है असाधरन जलवायू परिवर्तन का खामियाजा विश्व के कई देशों को भुगतना पड़ सकता है विश्व के कई देश भू संकलन और भुकंप जैसे समस्याओं से परिशान हैं और कई देश बार्जेसे समस्याओं तथा मौसम के परिवर्तन से आंधी, तुफान और बिजली के कारण जंगलों में आग लगने की समस्या से जूज रहे हैं. इस कहानी के शुरुवात कारबन के हजारों लाग साल पुर्व धर्ती के अंदर दबई होने से हुई हैं. और जिस प्रकार वातावरण में कारबन डाई ओकसाइट की मात्रा बढ़ रही है, उसका कारण और धुगी करण कारखाने मानविय अगति वीधियां, परिवहन के साधनों का दुरूप्योग करने जनसंख्या ब्रधी के कारण, पश्यु पालन के कारण, पेडों की कटाई, जन्गलों में आग लगाना तथा कच्रा फैलाने जैसे कारणों से कारबन डाई ओकसाइट की मात्रा बढ़ती ही जा रही है, और जन्गलों में आग लगने से भी कारबन का उत्सर्जन अत्यदिक मात्रा में हो रहा है, इसके कारण सन 1707 में धर्ती का तापमान सामानने की तुलना में अधिक तेजी से बढ़ने लगा, जिसे ग्लोबल वामिंग कहा गया, और इसका कारण ग्रीन हाउस इमिशन है, जो की मानविय गतिवीधियों से हो रहा है, ग्रीन हाउस गैसे हमारी धर्ती पर प्राक्रतिक रूप से उत्पन्न होती है, पर मानविय गतिवीधियों जैसे की जिवाश मिंधन के जलाने के कारण, एगरिकल्चर के कारण, पेडो की तरह गेहरा हुआ है जो की सूरज के प्रकास से गर्मी के लहरों को अफशोशित कर रहा है इसे ही ग्रीन हाउस एफेक्ट कहते हैं इसी फाइट के कारण अब तक अर्थ का टेमप्रेचर संतुलन में बना रहा है हमारी धर्थी का भविश्य हमारे हातों में है जिसके लिए हमारी कम्यूनिटी को एंवायोमेंटल फ्रेंडली उपायों का प्रयोग करना चाहिए ग्लोबल वार्मिंग को नियंतरित करने के कुछ उपाय इस प्रकार है पहला जिवाश में इन्नन के प्रयोग की जगा हमें प्राक्रतिक उर्जा के स्त्रोतों का प्रयोग करना जैसे सौरी उर्जा, जल से उत्पन, हाइडरोलिक उर्जा तथा पवन उर्जा दूसरा परिवहन के उप्योग से उत्पन ग्रीन हाउस गैसों में कमी करना चाहिए तीसरा वनों की कटाई पर पाबंदी लगा कर उर्धवाधर खेती का प्रयोग करना चाहिए Reduce जिसका अर्थ है हमारे द्वारा उत्पन किये जाने वाले कच्रे की मात्रा को कम करना Reuse जिसका अर्थ है वस्तूओं का एक से अधिक बार प्रयोग में लाना Recycle जिसका अर्थ है किसी भी वस्तू को देखने की जगह उसे दोबारा उप्योग में लाना और रितिक का मतलब है कि इस बात पर विचार करना कि हमारे कार्य परियावरण को किस प्रकार से हानी पहुचा रहे है Remind का अर्थ है जन्ता को समय समय पर परियावरण सुरक्षित करने के लिए जागरुक करना बुटान एक कार्बन नेगेटिव प्रदेश है जहां कार्बन का जीरो प्रतिशत उत्पादन होता है कोस्टा रिका में 99% प्राक्रतिक उर्जा का उत्पादन होता है चाइना अब पबन उर्जा के निर्माण में सभी देशों से आगे निकल चुका है एका उस्तिको दाओ पयाँ अधियक का उस्तिको एकुका उस्तिकर रिक्ष्का उस्तिक के उस्तिक है